हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रही हैं आज मैं बाहर आई हुई हूँ। ये है अयाज़ भाईजान और ये हमारी फैमिली गेट टुगेदरिंग में आज हमारे लिए चाइनीज़ बना रहे हैं। तो इन्होंने ये जो दो एग है ये चिकन में डाला है, मैदे का आटा डाला है, कॉर्नफ्लावर का आटा डाला है और ये अब थोड़ा इसमें नमक डाल रहे हैं, अजीनोमोटो और ये वाइट पेपर पाउडर है। तो इन्होंने ये सारे मसाले लगा के चिकन को जो है अच्छे से मैरिनेट करके रख दिया है। तो गाइस मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि हमारे भाईजान को जो है बहुत अच्छे से आता है चाइनीज़ रेसिपी बनाना, बिल्कुल भी ऑथेंटिक और ओरिजिनल फ्लेवर वाली जो चाइनीज़ बनती है बिल्कुल उसी तरीके से ये बनाते हैं और हम लोग बहुत ज़्यादा इसे एंजॉय करते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख रहे हो इन्होंने बहुत अच्छे से ये सारे मसाले को मिला लिया। ज़्यादा मसाला नहीं है इसके अंदर, सिर्फ कॉर्नफ्लावर का आटा है, मैदे का आटा है, वाइट पेपर पाउडर है, अजीनोमोटो है और नमक है और अंडा है। अब इन्होंने इसके अंदर सोया सॉस मिलाया है, आप लोग देख सकते हो। इसको भी ये बहुत अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। फ्रेंड्स आज बहुत मज़ा आने वाला है हमारे फैमिली गेट टुगेदरिंग में। हम लोग कुकिंग कर रहे हैं और बहुत सारे गेम्स है। तो अब इसे हम लोग ने मैरिनेट किया था और मैरिनेट करने के बाद अभी हम लोग कढ़ाई के अंदर इसे तलेंगे। तो तेल को पहले अच्छे से गर्म होने दें और उसके बाद एक एक करके आप सारे जो चिकन है उसे उसे हमने तल लिया है। आप देख रहे हो सब सब चिकन को नहीं, थोड़ा थोड़ा चिकन करके आपको तलना है। इसकी कोटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए फ्रेंड्स, तो चाइनीज़ में जो है बहुत ज़्यादा टेस्ट आता है। और ये चाइनीज़ में आपने देखा होगा कि इसमें अदरक लहसुन नहीं मिलाया है फ़िलहाल, क्योंकि जो अदरक लहसुन ग्रेवी में होता है उससे फिर बहुत अच्छी उसका फ्लेवर आता है। अब देख लीजिए ये जो चिकन है इसकी कोटिंग बहुत पतली सी लगी है और बहुत अच्छी टेस्ट में भी बहुत अच्छा है। अब यहाँ पे अयाज़ भाईजान शुरू कर रहे हैं अपनी कुकिंग, जिसके लिए उन्होंने कहा है कि ये ज़रूरी है कि आपको जो आपकी जो कढ़ाई है वो इस तरीके की कढ़ाई हो, because इसके अंदर जो है वो चाइनीज़ बहुत अच्छा बनता है। और प्लस ये जो ये तेल लगा रहे हैं अपने कढ़ाई पे चारों तरफ, आपको भी पूरी इसी तरीके से पूरे जो तेल है वो लगा लेना है। तो आप देख रहे हो एकदम प्रोफेशनली हमारे भाईजान इसको बना रहे हैं।
तो अब तेल बहुत अच्छे से कढ़ाई में लग चुका है और जितना एक्सेस तेल उनको लगा कि ये ज़्यादा है वो उन्होंने निकाल लिया। अब वो स्टार्ट कर रहे हैं fried rice बनाने से, जिसके अंदर राइस को उबाल के रखा हुआ है, चिकन तली हुई है, ऑयल है, वहाँ पर एग फेंटा हुआ है। अब पहले इन्होंने वोक में एग डाले हैं। आप देख लो, बहुत ही आसान तरीका है और फ्रेंड्स बहुत ही यम्मी और टेस्टी बना है। अब इसके अंदर उन्होंने अपना fry rice जो उबाल के रखा था, बासमती राइस लिया है और वही राइस को इन्होंने एग के साथ में मिक्स किया है। फ्रेंड्स, आप लोग को ये ध्यान रखना है कि अगर आपके घर में ज़्यादा लोग आ रहे हैं तो आपको जो fried rice का बनाना है तो आपको वो धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके राइस लेके बनाना है। अगर आप एक साथ सारे राइस का बनाने जाएंगे तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। आप देख रहे हैं आप देख रहे हैं कि जिस तरीके से अयाज़ भाईजान ने थोड़ा सी चावल लिया और थोड़ा सी एग को एक साइड फेंक के रख, फेंट के रख दिया था और वो थोड़ी थोड़ी राइस लेके बना रहे हैं ताकि वो जो फ्लेवर है वो सारे राइस में अच्छे हो और सारे अच्छे से तरीके से बने। अगर हम एक साथ सारे राइस को लेके बनाते हैं तो वो बहुत ही ख़राब बन जाता है, इतनी क्वांटिटी में बनता नहीं है। तो इन्होंने देखिए पहले थोड़ा राइस लिया है, उसमें सोया सॉस डाले हैं। कलर के हिसाब से किसी को डार्क चाहिए, किसी को लाइट चाहिए। अब इन्होंने जो है जो स्प्रिंग ऑनियन का जो लीव्स होता है वो डाला है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी जब मैं वहाँ पे खड़े रह के देख रही थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि वाकई में बहुत बहुत ही ज़्यादा अच्छी यम्मी खुशबू आ रही है और मुझे बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। गाइस, मैं fried rice में थोड़ा सी विनेगर डालती हूँ। अगर आप लोगों को थोड़ा विनेगर डालना हो तो आप डाल सकते हो। आप लोग देख सकते हो ये कितना यम्मी दिख रहा है। अयाज़ भाईजान का कहना है कि जब आप बनाते हो तो उसे बहुत अच्छे से फ्राई करना होता है। fried rice को बिल्कुल इसी तरीके से आपको बस करते रहना होता है पाँच से दस मिनट, because जब वो अच्छे से गर्म होता है और जब अच्छे से एक एक दाने उसके फ्राई होते हैं उसी को fried rice कहते हैं। तो अब इन्होंने जो पहला खेप है वो बना लिया है। अब वो उस दूसरे चावल का खेप भी वो सिमिलरली बना बना के ये पूरी तपेली में वो जो जितने चावल है वो पूरा ही वो बना लेंगे। तो इसका यही तरीका है फ्रेंड्स कि आप लोगों को थोड़ा थोड़ा करके बनाना है।
तो आप लोग देख सकते हो कि सेकंड fried rice के लिए अयाज़ भाईजान ने अपनी तैयारी कर चुके हैं। अब इतने राइस बाकी है। और बिल्कुल ही उसी तरीके से अयाज़ भाईजान ने जो है, जो दूसरा हाँ और एक चीज़ और, ये जो अब इन्होंने डाला था वो स्टॉक है चिकन स्टॉक और वो चिकन स्टॉक डालना बहुत ज़रूरी है। और सेलेरी की जो स्टेम्स होते हैं और लीव्स होते हैं, वो भी अगर आप सारी चीज़ों में डालें तो वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो अब आप देखिए कि ये जो fried rice बन रहा है, ये बहुत ही ज़बरदस्त बन रहा है। तो ये हमारा fried rice रेडी हो चुका है। अब अयाज़ भाईजान ने इसमें जो सोया सॉस थोड़ा ज़्यादा डाला था तो अब एक ही कलर आने के लिए इन्होंने वो जो पहले के चावल थे वो भी मिक्स कर लिए हैं और अब अयाज़ भाईजान ने fried rice को रेडी कर लिया है। अब हम ग्रेवी की तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सोया सॉस है, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, प्याज और जिसको क्रश करके रखा है, थोड़ी हरी मिर्ची खड़े इतने काटे हैं, कोथमीर है और बहुत सी चीज़ें हैं यहाँ पर और आप देख सकते हो कि अभी यहाँ पर चिकन का स्टॉक पड़ा हुआ है। तो चिकन का स्टॉक आपको fried rice में भी डालना है और ग्रेवी वगैरह में भी डालना है। तो अब इन्होंने जो है वो कढ़ाई लिया है, कढ़ाई के अंदर अपना ऑयल डाले हैं और अगेन वो अपने तरीके से पूरे कढ़ाई में ऑयल ऑयल को फैला रहे हैं।
अभी आप देख सकते हो कि हम लोग अभी ग्रेवी की तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सी अदरक साइड में निकाल लिया है, थोड़ी सी बड़ी मिर्ची जो कटिंग करके रखी थी वो निकाल ली है और कैप्सिकम निकाल लिए है। तो अब ये जो है ड्राई चिकन बन रही है तो अभी इसके अंदर ऑयल अच्छे से वापस से लगा लिया है उन्होंने और इसके अंदर जो हमने सब साइड में मसाला निकाले थे वो सब इसके अंदर डाल के वो अच्छे से उसको स्टर फ्राई कर रहे हैं। इसे बहुत अच्छे से फ्राई करना होता है और ये कढ़ाई बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये सारी कुकिंग्स के लिए। अब इसमें इन्होंने सोया सॉस डाल दिया है और सोया सॉस डाल के भी ये वापस से इन सब चीज़ों को अच्छे से ये कर रहे हैं। थोड़ा सी क्या शक्कर डाल दिया है। मसाले में इन्होंने अजीनोमोटो वाइट पेपर पाउडर और नमक और और इसके अंदर थोड़ा सी शक्कर भी डाला है। अब इसके अंदर जो है ये स्टॉक का जो चिकन स्टॉक था वो डाल दिया है। और इसमें और सोया सॉस भी डाल दिया गया है। अब यही जो है ये कॉर्न स्टार्च का स्लरी बना के रखा है। तो अब ये जो स्लरी है ये भी इसके अंदर ऐड कर दिया है ताकि ये थोड़ा सी थिक हो जाए। अब सारी चिकन इसके अंदर जो हम लोग ड्राई बनाने वाले हैं वो उसको ऐड कर दिया गया है। अब इसे अच्छे से हम लोग ऐड कर रहे हैं। और बहुत ही अच्छे से इसको भी फ्राई करना होता है, जैसे fried rice को काफ़ी अच्छे से फ्राई किया गया इसे भी उसी तरीके से और जो भी आपको लगे आप टेस्ट करते जाइए और उसके अंदर वो मसाले ऐड करते जाइए। जब तक आपको लगे ये एकदम चटपटा नहीं बन गया, बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर और खुशबू आ रही थी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था।
तो आप लोग देख रहे हो कि ये जो CHICKEN CHILLI है, ये काफ़ी ही अच्छी दिख रही है, बहुत ही अमेजिंग लग रही है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम लोगों की तैयारी हो चुकी है, हम लोगों की जो CHICKEN CHILLI है वो बन चुकी है। आप लोग देख सकते हो कितनी यम्मी लग रही है, ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनी है। हैट्स ऑफ टू भाईजान के वो इतना खूबसूरत डिश बनाए हैं और मुझे मौका मिला कि मैं उसकी रिकॉर्डिंग करके आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं।
भाईजान ने यहाँ पे और एक ज़बरदस्त डिश बनाई है। इन्होंने बनाया है मंचूरियन ग्रेवी वाली चिकन, जो बहुत ही सुनने में अमेजिंग लग रहा है। तो इसके लिए उन्होंने प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची सब लिया है मसाला और अभी ये स्टार्ट कर रहे हैं। इन्होंने ये सारे मसालों को तेल में डाल दिया है और इसे भी अच्छे से फ्राई कर रहे हैं। आप देख सकते हो तेल की जो क्वांटिटी है इन्होंने हर जगह बहुत ही ज़्यादा कम ली है। अब जो ये चिकन है जो ये फ्राई करके हमने रखा था, ये चिकन भी ये इसके अंदर डाल रहे हैं। अब भाईजान ने बहुत ही अच्छे से जो चिकन को भी फ्राई कर लिया है कढ़ाई के अंदर और अभी इसके अंदर ये सोया सॉस ऐड कर रहे हैं और इसे भी बहुत से अच्छे से इसे फ्राई कर रहे हैं और कढ़ाई के अंदर। आप लोग देख सकते हो मंचूरियन ग्रेवी चिकन बहुत ही अमेजिंग बनती है। और इसके अंदर अगेन इन्होंने शक्कर डाले हैं, अजीनोमोटो, नमक और वाइट पेपर पाउडर और ये जो स्टॉक है चिकन का ये भी इसके अंदर ऐड करेंगे अभी। तो आपने जो मसाले हैं सारे वो बहुत अच्छे से डालना है उसके अंदर। अब इन्होंने कोतमीर डाली है इसके अंदर और यही इसके अंदर जो है इंग्रेडिएंट, जो ये वाला की इंग्रेडिएंट है इसके ये डिश के अंदर, तो इन्होंने कोतमीर डाली है। और अब ये जो है इसे भी अच्छी तरीके से कढ़ाई में फ्राई कर लेंगे। और गाइज़ ये कढ़ाई इस तरीके से बनी गई है कि एक एक चीज़ इसमें बहुत अच्छे से फ्राई होती है। और अब आप देखिए इन्होंने चिकन स्टॉक इसमें ऐड किया है, जितनी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से चिकन स्टॉक ऐड किया गया है। अमेजिंग अमेजिंग, देख के ही बहुत यम्मी लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा यम्मी। और अब ये ग्रेवी जितना चाहिए उस हिसाब से इन्होंने इसके अंदर चिकन स्टॉक डाली है। और इन्होंने जो चिकन स्टॉक बनाया है ना वो भी बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। सिर्फ आपको चिकन को उबाल लेना है नमक डाल के। अब इन्होंने सोया सॉस इसमें ऐड किया है।
और अब ये कॉर्नस्टार्च का जो स्लरी है, ये इसे ऐड करके थिक करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को अगर इस टाइम पे आप चख के देख लीजिए, अगर आपको ऐसा लगे कि इसके अंदर कुछ कमी है तो आप उसे और ऐड कर सकते हैं। और इसके अंदर और सोया सॉस ऐड किया गया और इसे इस ग्रेवी को काफ़ी थिक किया गया। बहुत ही यम्मी ग्रेवी बनी थी और ये आप लोग देख सकते हो कि कितनी ज़बरदस्त ग्रेवी बनी और कितना ज़बरदस्त हमने आज इंजॉय किया। आज मेरे व्लॉग में आप देख सकते हो कि हम लोगों ने फैमिली गेट टुगेदरिंग करके बहुत ही ज़्यादा इन्जॉय किया है। तो फ्रेंड्स जैसे कि fried rice बन गया, मंचूरियन ग्रेवी बन गई, ड्राई चिकन बन गया तो इसी तरीके से मैं और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स और इंटरेस्टिंग व्लॉग आप लोग के लिए लेके आऊँगी। तो आप लोग हमेशा ही मेरे व्लॉग को देखना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना और फिर मिलते हैं कोई और व्लॉग में। Thank you.